जाने वाले हो यह दूसरा रास्ता है और इस रास्ते पर हमको भटकाने वाले दस बीस नहीं है सेक्णों लोग हैं रो जाते हैं और माला पकड़ा देते हैं राम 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 राधे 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 राम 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 राधे राधे बस यही करो देश तो ठीक हो जाए तुम क्यों वेर्थचिंता करते हो, तुम क्या लाए थे, क्या ले जाओगे, जो हो रहा है, अच्छा हो रहा है, देश लुट रहा है, अच्छा हो रहा है, आगे लुटेगा और अच्छा होगा, वो हमको समझाते हैं, और इसी को धरम कहते हैं, इसी को धरम कहते हैं, और एक आया राम की कथा कहेगा दस करोड लेके जाएगा दूसरा कृष्ण की कथा कहेगा वो पंद्रे करोड लेके जाएगा और आप जैसे भोले भाले मू रख लोग डालते हैं उनके पात्रों में ले जा भाई ये बापू नहीं है डाकू है बापू नाम तो शरम आती है कहते हुए कहीं से 10 करोड लूटो कहीं से 20 करोड कहीं से 25 करोड और आप लोगों की मजबूरी है कि काले धनका करे ही क्या इंकम टेक्स वाले पकड़ते हैं तो ये बापूं को देते रहते हो आप क्या करें उसका और ये बापू लोग हमें सिखाते रहते हैं जो हो रहा है अच्छा हो रहा है मैंने देखा है क्या-क्या पाखंड और नोटंकी चलता है भगवान राम की कथा कहने आते और भगवान राम की जिंदगी के वो प्रसंग कभी नहीं सुनाते जो हमें वीरता पैदा करें जो साहस पैदा करें राम की जिंदगी में बहुत सारा हिस्सा साहस का है वीरता का है जब चौदे वर्ष के लिए बनवास चले गए राम तो हमको सुनाई जाती है राम की जो कथाना उसमें कहते हैं, राम ने 14 साल एकी काम किया, हाए सीते, हे सीते, हे सीते, हे सीते, हे सीते, ये सुनाते हैं हमको, हाँ, ये ही सुनाते हैं, निकाल के कहानी में से, और मैं कहता हूं कि राम को अगर हाए सीते, हे सीते, हाए सीते, ये ही करना था, 14 साल, तो दूसरा विबा क्यों को राम को देने के लिए वो तो कर लेते दूसरा विवा क्योंकि हाए सीते है सीते है सीते है सीते एक इस्तरी के लिए अगर वो इतने ही बिलक रहेते तड़प रहेते दूसरा विवा कर लेते तो ये सब चुप हो जाते हैं फिर बात नहीं करते हैं फिर मैं उनको रामाइन मै से निकाल के दिखाता हूँ देखो राम ने हे सीते हाय सीते कहा नहीं कहा ये मुझे नहीं मालूम लेकिन 14 साल वन में रहते हुए सैकणों राक्षसों का संघार किया उन्होंने मारा उनको और धर्म राज्य की स्थापना कराई ये कहानी क्योंकि इससे वीरता पैदा होती है तो राम का जो वीरत्व है वो नहीं सुनाएंगे आपको उनकी जो कमजोरियां हैं वो सुनाते हैं आपको और राम के था जब वरनन की जाती है तो मंच में बैठके आहा कैसे आसू ड'tलल ड'tलल आँसु निकलेंगे, आपको भी रुलाएंगे, खुद भी रोएंगे किस बात के लिए, ओ राम को वन गमन में इतना कष्ट हो रहा है, वन में इतनी तकलीफ हैं हो रही है, तो राम की तकलीफों का वरणन कर रहे हैं, आँसु आ रहे हैं, और ये सारा वरनन air-conditioned मंच पर बैठकर होता है अपने को तकलिफ नहीं होनी चाहिए राम की तकलिफों का वरनन कर air-conditioned मंच चाहिए air-conditioned घर चाहिए रहने के लिए air-conditioned car चाहिए और charted plane चाहिए आने और जाने के लिए तब राम की कथा सुनाई जाएगी जो राम जिंदगी भर पैदल चलते रहे जिनोंने अपना रत भी छोड़ दिया था अयोध्या से निकलते समय वो राम ने जिंदगी भर पैदल चलके काम किया और यहाँ एर कंडिशन कारों में घूम घूम कर चार्टेड प्लेन में घूम घूम कर राम की कथा सुनाते हैं वो कथा वता नहीं है वो उद्योग है व्यापार है बिना टैक्स का और मुझे बहुत शरम है यह कहते हुए समय आने पर प्रमान से बात करूँगा कि राम कथा कहने वाले बलैक मनी को वाइट मनी करने के काम में लगे हुए एजन्ट है और इससे जादा कुछ नहीं है और मुझे इससे भी बड़ी शरमातिय है कहते हुए कि आप जो उनको दे रहे हैं दान के रूप में वो पैसा ब्याज पर उठा रहे हैं वो दूसरे लोगों को और आपके दिये हुए पैसे से धंदा बना रहे हैं अपना फिर ऐसे क्रश्न की कथा कहने वाले आ जाते हैं कि तो रादे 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 और कुछ कहो ही मत रादे रादे कंस को मारा, जरासंद को मारा, शिशूपाल को मारा, अधर्मियों को मारा, ये सब थोड़े में, रादे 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 बड़े में क्योंकि आपको कायर बनाना है ना, निर्वीरे बनाना है, नपुनसक बनाना है तो वीर्ता की कहानी क्यों सुनानी है तो चुन चुन कर ऐसी कहानिया सुनाते है और मैं आपको बहुत गंभीर बात कह रहा हूँ कि ये सारे हमारे देश में जो पाखंडी लोग है ना राम और क्रश्न की कता कहने वाले ये सरकारों के साथ मिले हुए है क्योंकि सरकारों ने इनको एक कान में मंत्र फूंका है तुम लोगों का ध्यान इस तरब भटकाते रहो ताकि कोई महगाई के खिलाफ न लड़े गरीबी के खिलाफ न लड़े बेरोजगारी के खिलाफ न लड़े अत्याचार के खिलाफ न लड़े वो डूबा रहे रादे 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 राम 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 बस इसी में और समझाते रो तुम क्या लाए थे तुम क्या ले जाओगे क्यों विर्थ चिंता करते हो जो हो रहा है अच्छा हो रहा है आगे होगा और भी अच्छा होगा एक रास्ता ये है अब दो रास्ते हैं अपने साम एक रास्ता भगत सिंग का उदम सिंग का चंदरशेकर का एक रास्ता हमारे ये धर्म गुरुओं का पाखंडीयों का जो राम की कथा कृष्ण की कथा मुझे बहुत ओफर आये है मैं आपको दिल का दर्द बता रहा हूँ सच में कह रहा हूँ आपसे नाम नहीं लेता मुझे ओफर आए कि तुम कहां बेकार भटक रहे हो मेरे साथ आजाओ मैंने का बापू जी क्या होगा उसमें तो कहने लगे जितना मिलता है वो डबल हो जाएगा मैं बोलना कैसे तो नहीं का तुमारी वाणी में बहुत जोर है और मेरे पास लोगों की भीड़े कठा करने का मजमा लगाने का तरीका है मैं ऐसा डमरू बजाता हूँ कि सब इकठे होते हैं और तुमारी वाणी में जोर बहुत है मिलके लूटेंगे थोड़ा तुमारा थोड़ा मेरा ऐसे खुले ओफर हैं मेरे पास और मैं कहता हूँ बापू जी माफ करो क्यों कहते तुम्हें पैसे नहीं चाहिए मैंने का पैसे ही चाहिए होते तो बहुत रास्ते हैं मेरे पास यही एक बचा है पैसे ही कमाने हैं तो बहुत रास्ते हैं ये एक रास्ता थोड़ी है बहुत तरीके हैं पैसे कमा लूँ घर बना लूँ बीबी बच्चे ले आओं करोड़ पती हो जाओं दस करोड़ पती हो जाओं सो करोड़ पती हो जाओं बहुत आसान काम है ये तो थोड़ी चाला की हो तो सेकड़ों करोड बनाना बिलकुल मुश्किल नहीं है इस देश में फिर अंत में तो वही होगा ना सेकड़ों करोड हो गए एक धिन डाइपिटीज होगी एक धिन अर्थराइटीज होगा एक धिन हरट अटेक आएगा में मरने ही वाला हूँ तो मरना तो है ही वहां भी शायद जल्दी मरू क्योंकि जब शरीर में तामस व्रती आती है ना तो जल्दी मरता है आदमी जब तक सात्विक रहता है तब तक थोड़ा दम रहता है तो तामस व्रती आईगी मरना मुझे वहां भी है तो क्यों ना इस रास्ते पे चल के मरू जहां सात्युक्वरती भी है मरना है ये तो पक्काई है जिंदा तो कोई रहेगा नहीं तो भगत सिंग का रास्ता क्या बुरा उदम सिंग का रास्ता क्या बुरा चंदरशेखर का रास्ता क्या बुरा कुछ क सूलिन लगाते हैं खाते हैं गोलियां अपनी डाइबिटीज नहीं मिटा पाते हैं दूसरों को उपदेश देते फिरते हैं ब्लड प्रेशर सबको बढ़ा हुआ है क्योंकि यह जो काला धन है ना इसका हिसाब किताब करने में बीपी ही बढ़ने वाला है सब बीपी की गोलि के लिए शिकार हैं तो दूसरों को उपदेश देंगे तो मैं भी लग जाओं वो एक रास्ता है एक रास्ता बगत सिंग उदम सिंग चंदर शेकर का भी है मौत तो दोनों में ही आने वाली है बस अंतर इतना है एक मौत ऐसी आएगी जिसको देश और समाज जिंदगी भर रखेगा और एक मौत ऐसी आएगी कोई पूछेगा ने तो हमने तो चुन लिया है दूसरा रास्ता बगत सिंग वाला उदम सिंग और तै कर लिया है कि जैसे बगत सिंग उदम सिंग चंदर शेकर ने गोरे अंग्रेजों को भगाया वैसे ही हम आज के इन काले अंग्रेज को मार बगाएंगे इस देश में से और करना क्या है करना तो एक ही काम है